नमस्कार दोस्तों, आईयूसीएन की रेड लिस्ट के अंदर एक इंडेंजर्ड स्पीशी है, नाम है कैस्पियन सील, जो कुछ इस तरीके से दिखती है। ये जो कैस्पियन सील है, ये नाम से ही समझ में आ रहा है, Caspian Sea के अंदर प्राप्त की जाती है। जब Caspian Sea के अंदर पाई जाती है तो Caspian Sea जो कि रशिया से बॉर्डर शेयर करता है, Caspian Sea जो कि अजरबैजान से बॉर्डर शेयर करता है, ईरान से, तुर्कमेनिस्तान से और कजाकिस्तान से। इसी Caspian Sea की जो बॉर्डर रशिया से शेयर होती है, यानी कि सदर्न रशिया वाला जो रीजन है, यहां पर 10 फरवरी की सुबह कुछ इस तरीके का नजारा पाया गया। लगभग ढाई हजार के आसपास कैस्पियन सील मृत पाई गई सदर्न रशिया वाले कोस्ट के ऊपर। इनकी मृत्यु का कारण कोई पॉल्यूटेड नहीं था, ना ही कोई वॉयलेंट ह्यूमन एक्टिविटी, ना ही इन Caspian Sea की मृत्यु का कारण कोई अनफेयर फिशिंग प्रैक्टिस थी, बल्कि कारण कुछ और था। इवन कारण एंथ्रोपोजेनिक भी नहीं था। तो इसकी मृत्यु का कारण क्या है, क्यों ये भारी मात्रा में कैस्पियन सील मर रही हैं, वो मैं Shubhendra Chouhan इस सेशन के अंदर आप लोगों के साथ में डिस्कस करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में SRC10 Telegram group के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको हमें मिल जाता है। इसके अलावा रोज सुबह 8 बजे द हिंदू एनालिसिस की क्लास में तो आप pathfinder चैनल के ऊपर लाइव ली जाती है, आप वहां पर ही मेरे साथ में जुड़ सकते हो। इसके अलावा Unacademy के ऊपर अगर आप लोगों को Subscription लेना है और आप लोगों को चाहिए कि इस Subscription के दौरान में आप लोगों को किसी एक एक्सपर्ट की पर्सनल मेंटरशिप की आवश्यकता है, तो आप लोग कोड यूज कर सकते हो SRC10, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी, जहां पर मैं आप लोगों को बताऊंगा आपको क्या पढ़ना है, किस तरीके से पढ़ना है। हर हफ्ते मेरे द्वारा आप लोगों को टारगेट दिए जाएंगे। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि कैस्पियन सील की मृत्यु का कारण क्या है। कई सारे रिसर्चर, कई सारे साइंटिस्ट का मानना है कि कैस्पियन सील जो मास लेवल पे मर रही हैं Caspian Sea के आसपास, उनकी मृत्यु का कारण है avian influenza H5N1, जिसके केसेस Caspian Sea के आसपास मैमल्स के अंदर पहले भी प्राप्त किए गए थे। Avian influenza क्या होता है? Avian influenza कुछ ऐसी प्रकार की बीमारी होती है जो जनरली बर्ड के अंदर होती है, यानी कि ऐसी बीमारी जो बर्ड को बीमार करती है, ऐसे वायरसेस जो बर्ड को बीमार करते हैं उन्हें हम लोग avian influenza कहते हैं। पर यही बर्ड की बीमारियां कई बार बर्ड से ट्रांसमिट हो जाती हैं दूसरे दूसरे मैमल्स के अंदर। इसी avian influenza का एक टाइप है H5N1, जो कि बर्ड के अंदर डेथ का एक बड़ा कारण होता है। बर्ड के अंदर डेथ का एक बड़ा कारण होने के साथ में यही avian influenza कई सारे मैमल्स के अंदर फैल जाता है, जैसे mink, ferret, seal, domestic cat, even human के अंदर भी। माना जाता है कि H5N1 की वजह से ह्यूमन के अंदर Pandemic भी हो सकते हैं। अगर हम लोग avian influenza को ही देखें तो avian influenza दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं लो पैथोजेनिक, एक होते हैं high pathogenic. H5N1 high pathogenic avian influenza है। अब सवाल ये उठता है कि H5N1 का मतलब क्या होता है, मतलब why H5N1, A1 B2, C1 D2, ऐसा क्यों नहीं, H5N1 क्यों? तो उसे समझने की कोशिश करते हैं। देखो, जब हम लोग avian influenza की बात करते हैं या हम लोग बर्ड के अंदर वायरसेस की बात करते हैं जिनकी वजह से बर्ड के अंदर बीमारियां होती हैं, तो ये चार अलग-अलग टाइप की होती है। पहला होता है टाइप ए और टाइप बी। टाइप ए और टाइप बी ऐसे प्रकार के avian influenza ऐसी प्रकार की बीमारी होती है जो हर सीजन के अंदर फैलती है। वहीं दूसरी तरफ एक सी टाइप की होती है, कुछ ऐसी बीमारियां जो इंसान के अंदर फैलती है दूसरे जानवरों के अंदर नहीं फैलती, उनको हम अलग से देखेंगे ना तो उसे टाइप सी के अंदर डाल दिया जाता है। वहीं कुछ बीमारी ऐसी जो इंसान में नहीं फैलती है पर केवल कैटल्स के अंदर फैलती है, बर्ड से। बर्ड के अंदर ये वायरस है, बर्ड की बीमारी है पर वो इंसान में फैले तो वो सी है। बर्ड के अंदर ये वायरस है और दूसरे कैटल्स के अंदर फैले तो वो टाइप डी है। टाइप ए और टाइप बी क्या है जो हर सीजन के अंदर फैले। इसके अंदर आप टाइप ए देख रहे हो, टाइप ए के avian influenza सबसे ज्यादा खतरनाक होते हैं। इन्हें कई बार देखा जाता है दो प्रकार के प्रोटीन के आधार पे, हेमाग्लूटामिन जिसे एच ए से रिप्रेजेंट करते हैं या एच से रिप्रेजेंट करते हैं, वहीं न्यूरामिनिडेस जिसे एन से रिप्रेजेंट किया जाता है। हेमाग्लूटामिन के लगभग 18 सबटाइप हैं और न्यूरामिनिडेस के लगभग 11 सबटाइप हैं। इन्हीं के अलग-अलग सबटाइप आपस में जुड़ते हैं और अलग-अलग प्रकार की बीमारियां कॉज करते हैं। इसी कारण से आप देखोगे तो H one N one, H two N two, ठीक है, इसका मतलब क्या है, ये हेमाग्लूटामिन का सबटाइप 2 है, वही न्यूरामिनिडेस का सबटाइप 2 है। मैक्सिमम ये हो सकता है एच एटीन एन इलेवन, ठीक है। उसी तरीके से H five N one का मतलब आप समझ पा रहे हो कि ये क्या है, ठीक है। तो ये H फाइव एन वन जो है वो बर्ड के अंदर जनरली हम लोगों को फैलता हुआ दिखाई देता है और कई बार इसके केसेस जो है वो बर्ड के अंदर भी पाए जाते हैं। यही H five N one avian influenza कारण माना जा रहा है कैस्पियन सील की डेथ का, इनकी मास डेथ का, जो कि Caspian Sea के आसपास पाई गई है। एक्चुअल में ये H5N1 शुरू हुआ था 1996 के अंदर। सबसे पहला केस चाइना के एक पोल्ट्री फार्म में देखा गया था। ऑब्वियसली क्योंकि बीमारी बर्ड के अंदर है, क्योंकि avian influenza तो सबसे पहला केस बर्ड में ही पाया जाएगा। तो एक पोल्ट्री फार्म के अंदर 1996 के अंदर चाइना में इसका केस पाया गया था। हालांकि ये केस बहुत ज्यादा उस समय बड़े नहीं थे। 1997 के अंदर एक मेजर आउटब्रेक हुआ जो हांगकांग के अंदर हुआ, हांगकांग के एक पोल्ट्री फार्म में, जिसके कारण से ये avian influenza बर्ड से इंसान में भी फैला, जिसकी वजह से 6 लोगों की मृत्यु हो गई थी। 2004 के अंदर इसी avian influenza के केसेस एशिया के अंदर प्राप्त किए गए। 2013-14 के अंदर एशिया और यूरोप के कई सारे देशों के अंदर ये avian influenza फैलने लगा।
उसके बाद 2020 के अंदर आप लोगों को एक मीम याद होगा जहाँ पर कुछ डिग्निटरीज बैठे हुए चिकन खा रहे हैं और पीछे लिख रहे हैं कि अरे Bird Flu से बचो, चिकन को बंद करो, ठीक है। 2020 के अंदर avian influenza यानी कि Bird Flu काफी ज्यादा फैला था। उस समय पे चिकन को रोकने की, चिकन ना खाने की बातचीत भी उस समय पे सोशल मीडिया पे ट्रेंडिंग हो रही थी। उस समय पे हम लोगों को देखने को मिला था एक बहुत ही बड़ा आउटब्रेक हुआ था H5N1 के ही एक वेरिएंट का 2.3.4.4b, जो Asia, Africa, Europe, North America, South America के अंदर फैला था। 2021-22 तक ये फैलता रहा था। इवन H5N1 के और भी अलग-अलग म्यूटेशंस होते हुए दिखाई दे रहे हैं जो अलग-अलग मैमल्स के अंदर फैल रहे हैं। 2023 के अंदर पेरू के अंदर हम लोगों को देखने को मिला डॉल्फिन और सी लायन की मृत्यु का कारण यही H5N1 बना था। यही H5N1 United kingdom के अंदर ऑटर और फॉक्सेस के अंदर देखने को मिला। जनरली H5N1 के अलग-अलग म्यूटेशन मैमल्स के अंदर डेवलप होते हुए दिखाई देते हैं, पर एक्चुअल में होता यह कि बर्ड से ये मैमल में फैलता है, फिर मैमल एक प्रकार के मैमल में फैलता जाता है, पर ऐसा कभी नहीं होता कि एक मैमल से दूसरे मैमल में फैल रहा हो। इसका पहला केस स्पेन में 2022-23 के अंदर पाया गया था। स्पेन के अंदर मिंक के अंदर पहला केस ऐसा देखने को मिला था। मिंक कुछ इस तरीके से दिखते हैं, जिसके अंदर मैमल टू मैमल ट्रांसमिशन हुआ था। इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो हमारी फेवरेट मैम निधि ढाका मैम ने बनाया भी हुआ भी है pathfinder के ऊपर, उसे आप देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से ये avian influenza H5N1 के अलग-अलग वेरिएंट, अलग-अलग प्रकार के म्यूटेशन ह्यूमन के अंदर और दूसरे जानवरों के अंदर फैलते हुए दिखाई दे रहे हैं, खास रूप से मैमल्स के अंदर, और मैमल्स के अंदर इंसान भी आते हैं। सवाल उठता है कि क्या इंसानों के लिए ये H5N1 हानिकारक है या कोई भी Bird Flu हानिकारक है क्या? तो देखो यार, जब भी हम लोग Bird Flu की बात करते हैं तो Bird Flu जो है वो इंसान में फैल सकता है, पर बहुत ज्यादा नहीं फैलता, रेयर केस हम लोग को देखने को मिलते हैं। इवन H5N1 के भी रेयर केस देखने को मिलते हैं। पर माना जाता है कि अगर ये H5N1 का कोई नया म्यूटेशन आया, क्योंकि इसके म्यूटेशन बहुत ज्यादा डेवलप हो रहे हैं और अब मैमल के अंदर बहुत तेजी से फैलते हुए दिखाई दे रहे हैं, कोई ऐसा नया म्यूटेशन आया जो ह्यूमन के अंदर फैलेगा तो बहुत तेजी से फैलेगा। इवन कोविड नाइनटीन के अंदर फैटेलिटी रेट कम था, पर अगर आप Bird Flu देखोगे तो Bird Flu का फैटेलिटी रेट बहुत ज्यादा होता है, लगभग 53% के आसपास होता है। हम लोगों को देखने को मिला था कि 800 केसेस अभी तक ह्यूमन के अंदर H5N1 के देखने को मिले हैं, यानी कि बहुत तेजी से आप बहुत ज्यादा नहीं फैल रहा है। कुछ कुछ जगह पे ही ये H5N1 जो है वो इंसानों के अंदर फैलता हुआ दिखाई देता है, जहाँ पर इंसान डायरेक्टली बर्ड के कांटेक्ट में होता है। जैसे कोई व्यक्ति अगर जू वगैरह के अंदर बर्ड को साफ करने के या बर्ड से रिलेटेड कोई काम करता है, या फिर आपने कई बार कसाई वगैरह को देखा होगा जो बर्ड के मीट को साफ करते हैं, उनके अंदर ये केसेस देखने को मिलते हैं। जनरली उन लोगों में देखने को नहीं मिलते जो मीट खाते हैं, क्योंकि मीट पक जाता है, पकने के बाद में H5N1 जो है वो नष्ट हो जाता है, ठीक है। हालाँकि आने वाले समय में ऐसा भी हो सकता है कि H5N1 जो है वो ह्यूमन के अंदर एक आउटब्रेक के रूप में उभर के आए, क्योंकि बहुत तेजी से इसके म्यूटेशन चेंज हो रहे हैं।
जिसके कारण से एक मास डेथ का कारण ये H5N1 हो सकता है। ऐसी कंडीशन के अंदर हम लोग को तैयार रहना चाहिए। हम लोगों को तैयार रहना चाहिए मतलब हम लोगों को हमेशा इसके प्रति रेडी रहना चाहिए, क्योंकि हम लोगों को देखने को मिल रहा है कि पिछले दो तीन दशकों के अंदर कई सारे जूनोटिक बीमारियां यानी कि जानवरों से फैलने वाली बीमारियां इंसान के अंदर देखने को मिली हैं। स्वाइन फ्लू उसका एक केस है, इबोला उसका एक केस है, कोविड नाइनटीन उसका एक केस है। इवन मंकी पॉक्स जो फैल रहा था वो भी एक प्रकार की जूनोटिक बीमारी थी, या ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट की वजह से हम लोगों को आजकल देखने को मिलता है। ऐसी कंडीशन के अंदर हम लोगों को बिल्कुल से रेडी रहना बहुत ज्यादा जरूरी है avian influenza के प्रति भी। Avian influenza के प्रति हम लोग कैसे रेडी रह सकते हैं और बीमारियों को कैसे रोक सकते हैं, तो सबसे पहले पोल्ट्रीज को, क्योंकि पोल्ट्रीज वो जगह होती है जहां पे बर्ड और इंसान का आपस में कांटेक्ट होता है, वहां पे पोल्ट्रीज को वैक्सीनेट करना बहुत ज्यादा जरूरी है। Safe disposal of dead bird करना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि मरी हुई पंछियों में से इस तरीके की बीमारियां ज्यादा देखने को मिलती हैं। वहीं कई सारी जगहों पर ऐसा देखने को मिले कि दूसरे जानवर के अंदर avian influenza फैल रहा है, तो उसे अलग से क्वारंटाइन कर दिया जाए ताकि वो बीमारी इंसान के अंदर ना फैले। इवन जो व्यक्ति बर्ड से रेगुलर काम कर रहा है, उसको साफ करने का काम कर रहा है, रेगुलर इंटरेक्शन है, तो वो प्रॉपर प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट का प्रयोग करे। इन चीजों से हम लोग avian influenza को रोक सकते हैं। इवन प्रॉपर रूप से avian influenza के सर्वे करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर हम लोग H5N1 को देखें तो H5N1 से होने वाली बीमारियां जो होती हैं, अगर उसके सीवियर केसेस भी हैं तो उसकी वैक्सीन हम लोगों के पास में है, पर कोई नया म्यूटेशन आएगा जो बहुत तेजी से ट्रांसफर होगा, उसके लिए हमारे पास में कोई वैक्सीन रेडी नहीं है। ऐसी कंडीशन के अंदर जो नए नए म्यूटेशंस हैं उसके ऊपर नजर रखना जरूरी है। अगर नए नए म्यूटेशन के ऊपर नजर रखना जरूरी है तो H5N1 के ऊपर जिन जानवरों के अंदर फैल रहा है, किस तरीके से फैल रहा है, उसके ऊपर रेगुलर रिसर्च की जानी जरूरी है। तो ये सारी चीजें हम लोगों को देखने को मिल रही है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करो, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो SRC10 कमेंट करो। अगर आप लोगों को Unacademy के ऊपर Subscription लेना है तो आप लोग कोड यूज करोगे SRC10, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा पर्सनली वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी, दस प्रतिशत तक का डिस्काउंट मिलेगा, साथ में आप लोगों को चार महीने का एक्स्ट्रा एक्सटेंशन मिलेगा। अभी बहुत अच्छा ऑफर Unacademy के ऊपर अवेलेबल है, इवन चालीस प्रतिशत तक के डिस्काउंट जो है बच्चों को दिए जाना है। तो जाओ सब्सक्राइब करो, SRC10 कोड का प्रयोग करो। दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।